हाँ, क्या नाम है आपका?
जी, मेरा नाम रेणु कुमारी है। जी।
आ, आप कहाँ के रहने वाली हैं?
सर यहीं की सैदपुर की।
सैदपुर के रहने वाली हैं।
जी।
कार्यरत आप कब से हैं यहाँ पर?
सर जुलाई से यहाँ पर आए हैं, जुलाई से संविदा स्टाफ नर्स के पद पर।
क्या मामला है आप?
सर मामला ये है कि यहाँ के जो अधीक्षक हैं सीएचसी सैदपुर के डॉक्टर संजय कुमार सिंह, उनके द्वारा यहाँ के जो भी महिला कर्मचारी है वो शारीरिक और मानसिक तरीके से इनका शोषण करते हैं वो, और मतलब कि किसी भी प्रकार से उनको फंसाना, मतलब बातें करना, मतलब किसी भी तरह से वो अपने कब्जे में ले लेते हैं और फिर उनके द्वारा उनकी बातों को न मानने पर वो उनको परेशान करना शुरू करते हैं। जिस प्रकार इन्होंने मेरे साथ भी यही किया। इन्होंने पहले मुझसे बात करने की कोशिश की, मुझसे मुझे बहुत सारी बातों को बोला, मैं इनकी बातों को नहीं मानी। फिर इन्होंने मुझे डांटते हुए बोला, जाति सूचक शब्दों का प्रयोग करते हुए कि चमारिया कहीं कि यहाँ से भागो, तुम लोग की ड्यूटी यहाँ करने लायक नहीं हो।
क्या बोले? चमाड़िया कहीं का?
जी, चमारिया कहीं कि यहाँ से भागो, तुम लोग ड्यूटी यहाँ करने लायक नहीं हो। फिर मैं वहाँ से आ गई। फिर इन्होंने मुझे ड्यूटी के द्वारा कागज़ी तरीके से परेशान करना शुरू कर दिया। कभी ड्यूटी यहाँ लगाना, कभी ड्यूटी वहाँ लगाना, ऐसे करके परेशान किए। फिर मैं दोबारा फिर से इनसे पूछने के लिए गई कि सर आप मेरी ही ड्यूटी क्यों वहाँ से चेंज करते हैं, वहाँ और भी तो स्टाफ है, आप सभी की ड्यूटी चेंज कर सकते हैं, लेकिन बस मेरे ही ड्यूटी बार बार क्यों चेंज की जाती है। तो इनके द्वारा मुझे बोला गया कि तुम मेरी बातों को नहीं मान रही हो तो तुम एक काम करो, यहाँ से आवाज़ खाली करो और जाओ, तुम यहाँ नहीं रहोगी। फिर मैंने बोला कि सर बहुत सारे कर्मचारी यहाँ पर रह रहे हैं, कम से कम नब्बे परसेंट कर्मचारी संविदा कर्मचारी यहाँ पर रह रहे हैं, लेकिन बस हमारे लिए ही नियम क्यों है? तो कह रहे संविदा कर्मचारी, तुम संविदा कर्मचारी हो, नियम सिर्फ तुम्हारे लिए है। ऐसा बोलकर इन्होंने मुझे वहाँ से हटा दिया। फिर मुझे कागजी तरीके से इधर से उधर परेशान करना शुरू कर दिया।
आ, क्या नाम है उनका?
डॉक्टर संजीव कुमार सिंह।
डॉक्टर संजीव कुमार सिंह। कब की बातें बोले आप? कितना दिन हुआ है मैडम?
सर ये कम से कम जुलाई से चल रहा अब तक।
पहले क्या बोले आप?
सर पहले तो मेरे को एक आध दो बार फ़ोन किए स्टार्टिंग में, फिर मैं उनकी बातों को समझ नहीं पाती थी कि किस लिए फ़ोन कर रहे हैं, क्या बात कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे, फ़ोन में यही कहाँ हो, क्या कर रही हो और सब ठीक है, हाँ मेरी बातों को समझो जो चीज़ मैं कहना चाह रहा हूँ, बहुत सारी लड़कियाँ आती हैं, ये सब सारी चीज़ें बोलते थे।
ऐसे बोलते थे मेरी बात को समझो।
जी।
क्या बात है, क्या समझती? एक तो आपको उनके बातों में क्या समझ में आया?
सर मैं मैं मुझे उनकी बातों में उतना समझ मतलब मैं इंटरेस्ट नहीं लिया, मुझे समझ में नहीं आता था। फिर बहुत सारे लोगों से मतलब पता करने में और बहुत सारी लड़कियां बताने लग गई कि इनका व्यवहार अच्छा नहीं है।
बाकी लड़कियां सब जब आप बात करी तो ऐसे इनका व्यवहार गलत बता रही थी।
जी, बता रही कि इनका व्यवहार अच्छा नहीं है, ये
इसका मतलब सभी लड़कियों के साथ ऐसा ही वो कर रहे थे।
जी, मतलब मैक्सिमम लड़कियों के साथ वो ऐसे ही करते हैं, पर उनको परेशान करते हैं, फ्रेंडशिप करना चाहते हैं, उनके साथ रहना चाहते हैं, फिर उनके द्वारा अगर बातों को नहीं माना मानते हैं तो फिर वो परेशान करना शुरू कर देते हैं।
सुन लीजिए बाबा बुलडोजर योगी आदित्यनाथ जी, आपके रहते आप कहते हैं ना कि बेटियां बचाओ बेटियां पढ़ाओ, क्या बेटी बचाए कोई, क्या बेटी पढ़ाए, सही बात है।
जी।
अगर आप उनकी बातों को नहीं मानती हैं तो आपको कागजी तौर से भी परेशान किया जाता है।
जी, कागज़ी तौर से इन्होंने मुझे परेशान किया, इन्होंने मुझे धमकी लेटर भी दिया।
धमकी लेटर कैसा धमकी?
धमकी लेटर मुझे ये दिया कि जब मैं पहली बार इनको मना की थी इस चीज़ के लिए कि सर मैं आपकी बातों को नहीं मानूँगी, तो यहाँ के जो सपन कुमार चौकीदार हैं, वो बगल मेरे कमर के कमरे के बगल में ही रहते हैं, उनके द्वारा यहाँ से जाकर सी एस सी सैदपुर में बतौर बाबू के पद पर बैठकर उन्हीं के हैंड राइटिंग से मेरे मेरे लिए लेटर लिखा गया कि अगर आप इस प्रकार का आवाज़ उठाएंगी तो आपके मतलब आपके उस आपके ऊपर उचित कार्रवाई करवा दी जाएगी। किसी भी प्रकार का प्रचार प्रसार मीडिया वाले के सामने प्रस्तुत नहीं करना है।
अच्छा, ऐसा लेटर है आपके पास?
जी, मेरे पास ये लेटर है।
वो मौके पर दे सकती हैं आप?
जी, दे सकते हैं।
मिलेगा ना?
जी।
ठीक है, चौकीदार कहाँ रहते हैं?
सर, ये चौकीदार यहीं पर जस्ट गेट के बगल में रहते हैं।
अच्छा अच्छा।
जी।
इसके बाद क्या बोल रहे थे कुछ और?
जी, इन्होंने फिर उसके बाद में मैं उनकी बातों को नहीं समझी तो फिर डॉक्टर के द्वारा जो भी बात इनसे हुई हो तो फिर इनके द्वारा और विद्या यादव अन्नम जो है यहाँ पर, उनके द्वारा मुझे बोला गया कि डॉक्टर की बातों की समझ नहीं रही, बहुत सारी लड़कियाँ आई हैं और चली गई हैं, तुम्हें नहीं समझ में आ रहा है, तुम अकेले एस सी कास्ट की हो, संविदा कर्मचारी हो, तुम्हारी नौकरी यहाँ से ख़त्म हो जाएगी अगर तुम इनकी बातों को नहीं मानोगी तो।
ये विद्या यादव कौन है?
यहाँ की अन्नम है।
अच्छा, एनएम आपसे ऐसे ही बोले?
जी, और उल्टा सीधा फालतू फालतू शिकायत करती रहती हैं और डॉक्टर भी बोलते हैं कि मतलब कि उनके द्वारा शिकायत आती है।
प्रशासनिक कार्रवाई कोई आपने किया?
जी, मैंने किया, मैंने सबको लेटर दिया है, मैंने सीएमओ को लेटर दिया है, फिर उसके बाद डीएम को लेटर दिया है, फिर मैंने आगे तक ऊपर के अधिकारियों को सूचित भी किया है।
क्या कार्रवाई हुई अब तक?
सर, कार्रवाई तो अब तक ऐसे कोई नहीं हुई है, बस ये चीज़ें हुआ है कि उसका जो भी चीज़ मैंने किया था उसके खिलाफ जांच हुई है अभी तक।
जांच हो रही है।
जी, जांच हो रही है।
तो क्या उम्मीद है आपको न्याय मिलेगा?
सर, उम्मीद तो हम करते हैं क्योंकि सभी लोग शिक्षित हैं, हम जैसी बेटियां सबके पास हैं, तो हम ये चाहते हैं कि आगे भी किसी बेटी के साथ ऐसी चीज़ें ना हो। तो हम चाहते हैं कि इस चीज़ के ऊपर कार्रवाई करके जो भी चीज़ जो न्याय है उस चीज़ को क्लियर करके उसके अकॉर्डिंग मतलब न्याय किया जाए।
लेकिन रेणु जी, ये पब्लिक कैसे मानेगी कि आप सत्य बोल रही हैं? कोई प्रूफ होगा आपके पास?
यस सर, प्रूफ है, वो समय आने पर हर चीज़ की प्रूफ वो चीज़ें हो जाएगी। अभी धीरे धीरे करके सारी जांच चल रही है, जांच होने के बाद सामने आ जाएगा कि क्या सही क्या गलत है।
मोबाइल में कोई चैटिंग वेटिंग क्लिक करे कुछ पैसा दिए थे?
सर, वो मोबाइल में मुझसे कॉल किए थे, फिर जब भी मुझसे मिलते थे तब भी बोलते थे, फिर उन्होंने कागज़ी तरीके से मुझे परेशान किया है। जी।
लेकिन पब्लिक को तो भरोसा होना चाहिए ना कि हाँ, रेणु सही बोल रही है या तो गलत आरोप लगा रही है, ऐसा भी हो सकता है।
पब्लिक को पूरा हंड्रेड परसेंट भरोसा होगा, पब्लिक को भी पता है और यहाँ के जो कर्मचारी हैं उनको भी पता है कि उनका।
बाकी आपको बहुत से सारे लोग दर्शक देख रहे हैं, उनके लाखों करोड़ों लोग देख रहे हैं, एक दो तो लोग की बात है नहीं कि पास पड़ोसी देखता है जानता है, लोगों को विश्वास दिलाना है ना।
जी, बहुत सारे। जी, विश्वास दिलाना। और मुझे इतना भी पता है, हम जैसी लड़कियां हैं बहुत सारी ऐसी हैं, अगर वो लाख दो लाख लोग हमारी इस चीज़ को देख रहे हैं तो उसमें से लाख लड़कियां ऐसी होंगी जो ऐसे गिरफ्त में हैं, वो परेशान हैं।
आप शादीशुदा हैं?
जी।
कब की शादी हुई?
दो साल हो गए हैं। जी।
शादी से तो आप खुश हैं।
जी सर।
अगर ऐसा कहीं वो लिख कर दिए हैं कि मीडिया के प्रति आप अपना आवाज़ उठाओगी तो परेशान किया जाएगा, कहीं आपके सास ससुर से और पति से ऐसा तो तकलीफ नहीं है ना?
नहीं, मुझे कोई तकलीफ़ नहीं। मेरे सास ससुर के द्वारा मैं मैं सबको बताई अपने घर में कि मेरे साथ ऐसी चीज़ें हो रही है। वो लोग खुद आवाज़ उठा रहे हैं कि हमारे घर की बेटियों के साथ ऐसा हो रहा है तो आगे किसी और की बेटियों के साथ कितना ज़्यादा हो रहा होगा।
सपोर्ट में है सभी लोग?
जी, सभी लोग सपोर्ट में हैं।
ऐसा ना हो कि इस टाइम पे है, कुछ टाइम के बाद छोड़ दें।
नहीं, ऐसा कभी नहीं हो सकता।
आपको पूर्ण विश्वास है?
जी, पूरा विश्वास है।
आपकी सास क्या करती हैं?
मेरी सास खुद ही स्टाफ नर्स हैं, वो राष्ट्रपति अवार्डेड हैं।
आपकी सास राष्ट्रपति अवार्डेड है। सुन लीजिए भाई, इनकी सास एक तरफ बहू सास को जो है कि राष्ट्रपति आ, ए, इस समय की राष्ट्रपति की कोविंद जी दिए थे।
जी, कोविंद जी के द्वारा।
कोविंद जी कोविंद जी जहाँ सास को रा, ए, राष्ट्रपति अवार्ड देते हैं और वहीं एक चिकित्सा चिकित्सक अधिकारी जो है कि बहू के साथ गलत संबंध बनाने के लिए मजबूत करते हैं, क्या सही है?
जी।
इसके लिए क्या कहना चाहेंगे आप?
इसके लिए यही चीज़ उम्मीद करते हैं कि हमारे ऊपर से जो भी अधिकारी हैं वो इस चीज़ का कार्रवाई करके उसकी न्यायित चीज़ों को लेके कार्रवाई करें। और क्या सही है क्या गलत है इस चीज़ का इस चीज़ को क्लियर करें।
कितने अभी अभी तो हम लोग वहाँ से आए, करीब करीब ग्यारह बजे हम पहुँचे थे, वहाँ हॉस्पिटल में नहीं थे।
जी।
अभी फिर वापस हम जाएंगे, तब तक हम सोचे कि आपसे लेके काफ़ी मीडिया में तेज़ी से चल रहा है आपका मैटर।
जी जी।
आपको भरोसा है पूरा न्याय होगा?
जी, पूरा भरोसा है। जी, होगा।